नमस्कार, KKR NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ दीप्ति भटनागर। चलिए शुरुआत कर गोरक्षा के लिए जन जागृति अत्यंत आवश्यक है। गौशालाएँ सुविधा है, समाधान नहीं। स्वामी गणेशानंद जी महाराज भोपाल इंटेन गोतीर्थ पीठाधीश्वर स्वामी गणेशानंद जी महाराज ने कहा कि गोधन की रक्षा और उन्हें बचाए रखने के लिए जन जागृति अत्यंत आवश्यक है। गौशालाएँ मात्र सुविधाएँ हैं, समाधान नहीं। वे तीस वर्षों से गोधन की सेवा और सुरक्षा के क्षेत्र में जन जागृति अभियान चला रहे हैं। गोतीर्थ पीठाधीश्वर स्वामी गणेशानंद जी महाराज सावरिया महावीर गोरक्षा केंद्र और नया गाँव नीमच मध्य प्रदेश के बैनर तले अभियान चला रहे हैं। स्वामी जी का उद्देश्य स्पष्ट है कि हमें गोवंश की रक्षा करना है, उसे बचाए रखना है, जो जन जागृति अत्यंत आवश्यक है, जिसमें युवा और वृद्ध सहित सभी आयु वर्ग को सम्मिलित किया जाना नितांत आवश्यक है। स्वामी गणेशानंद जी महाराज अपने जन जागृति अभियान के अंतर्गत मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल प्रवास पर थे और अपने प्रवास पर आज स्वामी जी ने अधिवक्ता और गोसेवक नरेश ठाकुर के नेतृत्व में संचालित प्रताप गौशाला में डेयरी नलबड़ का भ्रमण किया।
सर, आज आप भोपाल में प्रताप गौशाला में आज आए हैं, आपने जो देखा और कैसा क्या महसूस किया आपने, किस तरीके से जो व्यवस्था है?
सबसे पहले मैं इस मीडिया को धन्यवाद देना चाहूँगा कि जो यहाँ इस गौशाला में उपस्थित हुआ है और जो प्रताप गौशाला के संचालक व्यवस्थापक हैं, उनको बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद कि गौशाला में गायों की व्यवस्था बहुत अच्छी है। अच्छी देसी नस्ल की गायें हैं विद्यमान उपस्थित हैं, जिससे जो दूध होता है वो यहाँ के स्थानीय लोगों को दिया जाता है। विषय यह है कि माननीय हमारे मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी गौवंश रक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य कर रहे हैं और उन्होंने वर्ष 2024 गौ रक्षा वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है, वो अति उत्तम है। पर उनकी जो हार्दिक इच्छा है कि देसी गोवंश हमको सड़क पर नहीं दिखना चाहिए, ये विषय उस उनका जो है उद्देश्य है। पर चूँकि गौशालाओं की व्यवस्थाएँ सीमित हैं, उनमें उतनी ही गायें रखी जा सकती हैं जितनी उनकी क्षमता है, उससे अधिक गोवंश गौशालाओं में नहीं रखा जा सकता। इसलिए हमको कुछ ऐसी व्यवस्था करनी पड़ेगी जिससे कि उपेक्षित गोवंश को हम प्रॉपर उपस्थित जगह पर रखें, स्थित जगह पर रख सकें, जिससे कि गोवंश हमारा बच सके, क्योंकि देसी गोवंश गोवंश उपेक्षा का बहुत शिकार हो रहा है।
नई व्यवस्था से नई व्यवस्था में गोवंश की सुरक्षा में कितना लाभ मिलेगा?
तो हाँ, तो गोवंश जितना गोवंश है कि जितने गोवंश की संख्या है उतनी गौशालाओं में रखने की व्यवस्था नहीं है। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरा आग्रह है कि प्रत्येक ज़िले में गौ अभ्यारण्य केंद्र खोलें और जिस गौशाला में गोवंश की संख्या अधिक हो, क्या उस गौशाला को, उस गौशाला के गोवंश को गौ गौ अभ्यारण्य केंद्र में स्थापित करें। क्या तो उससे क्या होगा कि गौशाला की व्यवस्था भी प्रभावित नहीं होगी और हमारा गौवंश बचेगा।
सुरक्षित रहो।
इस दिशा में बहुत काम करने की ज़रूरत है। अभी तक हमारा जो अध्ययन है वो ये अध्ययन पाया कि हम गौशाला पर फोकस हुए हैं, पर गाय बचेगी कैसे, ये एक विषय विषय है। इसके लिए अलग अलग दिशाओं में काम करने की ज़्यादा ज़रूरत है और जन जागृति की ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि गाय जो है किसान के घर से बच, बचेगी और शासन भी चाहता है गाय बचे, प्रशासन भी चाहता है गाय बचे, समाज भी चाहता है गाय बचे, किसान भी चाहता है गाय बचे। ऐसा नहीं है कि कोई नहीं चाहता, पर पहल पहल ज़रूरी है, पहल ज़्यादा ज़रूरी है।
आप जन जागृति में निकले हैं।
और उस पहल के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी से हम निवेदन करेंगे कि यदि वो हमारा उपयोग इस दिशा में करना चाहते हैं तो हमको एक ज़िला दें, उस ज़िले में हम प्रयोग करके दिखाएंगे कि किस प्रकार से हम देसी गोवंश को बचा सकते हैं, किसान को कैसे जोड़ सकते हैं, परिवारों को कैसे जोड़ सकते हैं, युवाओं को जोड़ना, महिलाओं को जोड़ना, बच्चों को जोड़ना। जब तक ये लोग नहीं जुड़ेंगे जब तक गोवंश नहीं बच पाएगा। इसलिए हमको ये पहल करना पड़ेगी कि बच्चों को, युवाओं को, महिलाओं को, बुजुर्गों को, जो बुजुर्ग घर में बैठे हैं उनको भी गोवंश की रक्षा के लिए आगे निकालना पड़ेगा। यही हमारा आज का संदेश है। और इस गौशाला को देख के, यहाँ की व्यवस्था को देख के मैं बड़ा प्रभावित हुआ हूँ। और ऐसी ही गौशाला हूँ, पर गौशालाओं में जन जागृति अभियान ज़्यादा ज़रूरी है। हम जो है गौशालाओं को ऐसा संदेश दें, ऐसी व्यवस्था सौंपें कि गौशाला महीने में एक या दो दिन जन जागृति अभियान चलाए, जिससे लोगों की गाय, लोगों को गाय की महत्ता मालूम पड़े। क्योंकि हर घर में गाय के दूध की ज़रूरत है, भैंस के दूध की ज़रूरत नहीं है। हर बच्चे को देसी गाय का दूध मिल जाएगा तो बच्चा स्वस्थ और प्रसन्न रहे।
दीजिए आप।
मैं नरेश सिंह ठाकुर और ग्राम मेंडोरी बरखेड़ी कला से हूँ और मेरा लगाव
ठाकुर साहब, आज आपको कैसा महसूस हो रहा है कि ये ग्वालियर से योगराज जी आपसे जो मिलने पहुँचे, आपके जो है गौशाला आए, कैसा आप महसूस कर रहे हैं और किस तरीके से आप धन्यवाद देना चाहेंगे?
जी मैं आज स्वामी जी आज गौशाला में आए हैं तो मेरा तो बहुत भाग्य जाग गया और आपने आशीर्वाद दिया कि गौशाला अच्छी चल रही है और अच्छा संचालन हो रहा है, ये मेरे लिए बहुत बड़ा बात है। और मैं ये मानता हूँ कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने गौशाला के लिए बहुत प्रेरणादायक कुछ कदम उठाए हैं और आगे भी अच्छा चलेगा और जैसा भी होगा हम लोग सहयोग करेंगे। मैं नब्बे से ये गाय पाल रहा हूँ, मेरे को नहीं मालूम था कि शासन से सहयोग लेना चाहिए, पर मैंने सहकारिता अपनी समिति बना के शासन को अप्लाई भी किया, मेरी स्वीकृति भी हो गई। आगे कुछ दान दक्षिणा भी आएगी शासन से, तो मैं और अच्छी तरह से गाय की सेवा कर पाऊँगा। धन्यवाद।